हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ Book Reading का सत्रहवा क्लास। आज की क्लास में आप लोग जानेंगे कि कैसे एक रेलवे यात्रा जो होता है वो कितना मस्त होता है, यानी रेलवे के दौरान जो भी मज़ा आता है उसको कैसे शब्दों में कहा जाए, उसी को हम इस आज की क्लास के द्वारा आप लोगों को प्रेजेंट करने का एक तरीका दे रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का। और रेलवे जर्नी, और यानी एक, रेलवे यानी रेलवे, जर्नी यानी यात्रा, यानी आप लोग जानेंगे कि एक रेलवे यात्रा के दौरान कितना मज़ा आता है और उसको कैसे किसी को उसको शब्दों में पिरो करके किसी के सामने रखा जाए, उसी को आप लोग इसमें सीखेंगे। चलिए कुछ सेंटेंस दिए हैं। पहला सेंटेंस है my uncle lives at Kanpur. My यानी मेरा, अंकल यानी चाचा, लिव्स यानी रहते हैं, एट कानपुर यानी कानपुर में। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि मेरे चाचा कानपुर में रहते हैं। छोटे स्थान के आगे एट प्रीपोजिशन लगता है और बड़े स्थान के आगे इन प्रीपोजिशन का यूज होता है। ए एट, जो एट होता है, इन होता है, यह प्रीपोजिशन होता है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं कि कौन-कौन सा प्रीपोजिशन है और उन प्रीपोजिशनों का यूज कहाँ होता है, तो इसी चैनल पे आप लोगों को सिखाया गया है। वीडियो देखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस पूरे वीडियो को देखने के बाद इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और ढूंढें, प्रीपोजिशन का सीरीज होगा एक, उसमें एट, इन और बहुत सारे प्रीपोजिशन है, देख करके इनका यूज सीख सकते हैं। यह प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, यह लाइव वर्ब का पांचवा फॉर्म है। अगला सेंटेंस है he invited me to stay with him during summer vacations. He यानी मेरे चाचा के लिए ही का प्रयोग हुआ है। ही यानी वे, इनवाइटेड यानी आमंत्रित किए, मी यानी मुझे, टू स्टे यानी रहने के लिए, विथ यानी के साथ, हिम यानी उनके साथ, ड्यूरिंग समर वैकेशंस, ड्यूरिंग यानी के दौरान, समर वैकेशंस यानी छुट्टियों के। यानी इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि वह यानी मेरे चाचा मुझको आमंत्रित किए गर्मी के छुट्टियों के दौरान अपने साथ रहने के लिए। यानी मेरे जो चाचा हैं वह गर्मी के मौसम मेरे साथ बिताने के लिए वो मुझको इनवाइट किए। तो यह जो टेंस है पास्ट इनडेफिनिट का सिंपल टेंस है। तो अगर आप लोगों को पास्ट इनडेफिनिट टेंस नहीं आता है तो उसके ऊपर भी वीडियो इसी चैनल पे आप लोगों को टेंस का प्लेलिस्ट में मिलेगा। अगला सेंटेंस है one morning I reached the station with my luggage. One morning यानी एक सुबह, आई यानी मैं, रीच्ड यानी पहुंचा, द स्टेशन यानी स्टेशन, विथ यानी के साथ, माई लगेज यानी मेरे सामान के साथ। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि एक सुबह मैं अपने सामान के साथ स्टेशन पहुंचा। तो यह जो टेंस है पास्ट इनडेफिनिट टेंस है। यहाँ पे रिच वर्ब का भी टू का यूज हुआ है। अगला सेंटेंस है I purchased the ticket. I purchased the ticket. I यानी मैं, परचेज्ड यानी खरीदा, द टिकट यानी टिकट। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि मैंने टिकट खरीदा। तो यह परचेज वर्ब का भी टू है, यानी परचेज वर्ब का दूसरा फॉर्म है। हर एक वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं और पांचों फॉर्मों का किसी ना किसी टेंस या सेंटेंस में यूज होता है। तो अगर आप लोग यह सीखना चाहते हैं कि कौन-कौन सा वर्ब है जिसको याद कर ले तो आसानी से इंग्लिश आ जाएगी, तो उसके ऊपर इसी चैनल पे 101 वीडियो का एक सीरीज है जिसका नाम है मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज। इसमें 101 एक वर्ब को कवर किया गया है, प्लस में उनके पांचों फॉर्मों को बतलाया गया है, प्लस में उन वर्ब से कौन-कौन सा वर्ड मीनिंग बना है ये भी बतलाया गया है, प्लस में उन सभी शब्दों का यूज कैसे होता है आपको एक ही वीडियो में मिलेगा। तो अगर इस सीरीज को देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस, इस चैनल के प्लेलिस्ट में ज-, जाएं और ढूंढें मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज, उसी में आपको मिलेगा यह परचेज वर्ब। इस परचेज से बना है परचेजर। वह व्यक्ति जो किसी सामान को खरीदता है उसको परचेजर बोला जाता है। अगला सेंटेंस है I went to the platform. I यानी मैं, वेंट टू यानी गया, द प्लेटफॉर्म यानी प्लेटफॉर्म पे, यानी इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि मैं प्लेटफॉर्म को गया यानी प्लेटफॉर्म पे पहुंचा।
यह गो वर्ब का दूसरा फॉर्म है। गो वर्ब का पांच फॉर्म होता है, गो, वेंट, गॉन, गोइंग और गोज। तो अगर आप लोग इसको भी सीखना चाहते हैं तो इसी 101 वीडियो के सीरीज में आप लोगों को गो वर्ब भी मिलेगा। अगला सेंटेंस है there was great rush on the platform. There was यानी था, ग्रेट रश यानी बहुत भीड़ भाड़, ऑन द प्लेटफॉर्म यानी प्लेटफॉर्म पे। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि प्लेटफॉर्म पर बहुत भीड़ भाड़ था। तो यह जो सेंटेंस है पास्ट इनडिफिनिट का सिंपल सेंटेंस है। एक होता है टेंस वाला सेंटेंस, एक होता है सिंपल सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस में किसी तरीके का कोई क्रिया नहीं होती है यानी एक्शन नहीं होता है, और टेंस वाला सेंटेंस में एक्शन होता है। तो अगर आप लोग टेंस वाला सेंटेंस और सिंपल सेंटेंस दोनों सीखना चाहते हैं तो इसी चैनल पे आप लोगों को सिखाया गया है। अगला सेंटेंस है soon the train arrived. Soon यानी जल्द ही, द ट्रेन यानी ट्रेन, अराइव्ड यानी पहुंची। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जल्द ही ट्रेन पहुंची। ये अराइव वर्ब का दूसरा फॉर्म है। यह जो सेंटेंस है पास्ट इनडिफिनिट का टेंस वाला सेंटेंस है। अगला है sentence I entered a compartment. I यानी मैं, कंपार्ट एंटर्ड यानी प्रवेश किया, अ यानी एक, कंपार्टमेंट यानी डब्बा में या बोगी में। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि मैंने एक डब्बा में प्रवेश किया। तो यह एंटर वर्ब का दूसरा फॉर्म है क्योंकि यह पास्ट इनडेफिनिट का टेंस वाला सेंटेंस है। ऐसा शब्द जिसके लास्ट में लगा हो एम ई एन टी, तो वह शब्द जो होते हैं वह नाउन वाला शब्द होते हैं। जैसे कंपार्टमेंट यह नाउन, नाउन है। इसी तरीके से डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट भी नाउन है। इसी तरीके से बहुत सारा एंटरटेनमेंट, ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिसके लास्ट में एम ई एन टी आता है तो वह सभी शब्द नाउन होते हैं। अगला सेंटेंस है after five minutes the train started. After यानी के बाद, फाइव मिनट्स यानी पाँच मिनट, द ट्रेन यानी ट्रेन, स्टार्टेड यानी शुरू हुई। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि पाँच मिनट के बाद ट्रेन स्टार्ट हुई यानी शुरू हुई। इस 101 वर्बों में आप लोगों को लिव वर्ब का यूज, इनवाइट वर्ब का यूज और रीच वर्ब का यूज, परचेज वर्ब का यूज, गो वर्ब से बना है वेंट तो इसका यूज, और साथ में स्टार्ट वर्ब का यूज, और साथ में इस पूरे सीरीज में जितना भी वर्ब है सभी को इसमें कवर किया गया है।
इसको अगर आपको देखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के ढूंढें मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज। अगला सेंटेंस है the train was running fast. The train यानी ट्रेन, वॉज रनिंग यानी जा रही थी, फास्ट यानी फास्ट, यानी इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जो ट्रेन थी वह तेज चल रही थी। इसमें रन वर्ब भी इसी वर्बों के समूह में शामिल है। तो यह जो टेंस है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, यह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। यहाँ पे रन वर्ब का चौथा फॉर्म का यूज हुआ है। अगला सेंटेंस है the trees and fields seemed to run in the opposite direction. The trees यानी पेड़, एक से अधिक पेड़े, एंड यानी और, फील्ड्स यानी खेत, जो खेत होते हैं, जैसे आपने भी कभी सफ़र किया होगा तो ट्रेन गुजरती है तो ट्रेन के दोनों तरफ फसल बोए बोए जाते हैं, जरूर आप लोग देखे होंगे। तो फील्ड्स यानी खेते, सीम्ड टू, सीम्ड टू यानी प्रतीत होते हैं, रन यानी भागते हुए, इन द अपोजिट डायरेक्शन यानी पीछे की दिशा में। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि जो पेड़ थे और जो खेत थे वह पीछे जाते हुए प्रतीत हो रहे थे, हो रहे थे इसलिए बोला जाएगा क्योंकि यहाँ पे सिम वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा है, यानी यह पास्ट इनडेफिनिट टेंस है। तो अगर आप लोगों को टेंस नहीं आता है तो टेंस सीखना किताब से पढ़ने के लिए ज़रूरी है। अगला सेंटेंस है there were fields on both the sides of the railway lines. There were fields यानी खेते थे, ऑन बोथ यानी दोनों, ऑन बोथ साइड्स यानी दोनों तरफ, ऑफ द रेलवे लाइंस यानी रेलवे लाइन के दोनों तरफ, यानी इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जो रेलवे लाइन थी उसके दोनों तरफ यानी दोनों साइड खेत थे यानी फसल थे, फसल बोए गए थे। यह जो सेंटेंस है पास्ट इनडेफिनिट टेंस का, पास्ट इनडेफिनिट का सिंपल सेंटेंस है, यह टेंस वाला सेंटेंस नहीं है। अगला सेंटेंस है we crossed many rivers. We यानी हम लोग, क्रॉस्ड यानी पार किए, मेनी रिवर्स यानी बहुत सारी नदियों को। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि मैंने बहुत सारी नदियों को पार किया। इसमें क्रॉस वर्ब का दूसरा फॉर्म का यूज किया गया है क्योंकि यह पास्ट इनडेफिनिट का टेंस वाला सेंटेंस है।
अगला सेंटेंस है it was a great fun to me to have a railway journey. It was यानी था, अ ग्रेट फन यानी एक मज़ेदार समय, टू मी यानी मेरे लिए, to have a railway journey यानी एक रेलवे यात्रा का। यानी इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि मैंने जो रेलवे की यात्रा किया था वो मेरे लिए मज़ेदार था। तो चलिए एक बार तेज पढ़ते हैं और तेज इसका हिंदी निकालते हैं, तो आप लोग सीखें कि कैसे तेज पढ़ा जाता है और कैसे उसका हिंदी मीनिंग निकाला जाता है। My uncle lives at Kanpur. मेरे चाचा जी कानपुर में रहते हैं। He invited me to stay with him during summer vacations. उन्होंने मुझे समर वैकेशंस के लिए यानी गर्मियों की छुट्टी मेरे साथ बिताने के लिए मुझे बुलाया। ऑन मॉर्निंग यानी सुबह में I reached the station with my luggage. सुबह में यानी एक सुबह मैंने अपने सामानों के साथ रेलवे स्टेशन पे पहुंचा। I purchase I purchased the ticket. मैंने टिकट खरीदा। I went to the platform. मैं प्लेटफॉर्म पे गया। There was great rush on the platform. वहाँ बहुत भीड़ था। Soon the train arrived. जल्द ही train I. I entered a compartment. मैंने एक डब्बा में प्रवेश किया। आफ्टर फाइव मिनट्स, पाँच मिनट के बाद द ट्रेन स्टार्टेड. ट्रेन शुरू हुई। The train was running fast. जो ट्रेन थी वह तेज चलने लगी। The trees and fields seemed to run in the opposite direction. यानी जो पेड़ पौधे थे और जो खेत थे वह पीछे जाते हुए प्रतीत हो रहे थे। There were fields on the both sides of the railway lines. Railway line के दोनों तरफ खेत बोए गए थे यानी खेत थे। We crossed many rivers. हम लोगों ने बहुत सारी नदियों को क्रॉस किया। It was a great fun to me to have a railway journey. वह जो रेलवे जर्नी था यानी वह जो रेलवे की यात्रा था वह बहुत मज़ेदार था। तो इस तरीके से आप लोग इंग्लिश पढ़ेंगे, उसका हिंदी मीनिंग निकालेंगे। चलिए कुछ वर्ड मीनिंग देते हैं जो कि आप लोगों को याद करना है। यहाँ पे वर्ड मीनिंग है समर वैकेशन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है गर्मी की छुट्टी। लगेज यानी सामान, रिच्ड यानी पहुँचना, यह रिच वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। रिच का हिंदी मीनिंग होता है पहुँचना। रस यानी भीड़, ट्रीज यानी पेड़, फील्ड यानी मैदान या खेत, ग्रेट फन यानी बहुत बड़ा मजा, रिवर यानी रिवर यानी नदी, और इसमें एक एस लगाएंगे तो रिवर्स हो जाएगा, जिसका हिंदी मीनिंग होगा, होगा नदिया।
तो ये रहा दोस्तों आज की क्लास। थोड़ा सा मैं फास्ट पढ़ने का प्रयास इसलिए कर रहा हूँ कि आप लोगों को टाइम थोड़ा सा बचे। अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट रहेगा कि मैं स्लो पढ़ूँ तो स्लो पढ़ने का प्रयास करूँगा। कल का क्लास में आप लोग सीखने वाले हैं कि जो हम लोगों का एक प्रसिद्ध मोन्यूमेंट है जिसका नाम है ताजमहल। तो ताजमहल के जो या जो ऐसे यात्री होते हैं जो ताजमहल घूमने जाते हैं, कैसे आप कुछ ताजमहल के बारे में कुछ बतलाएंगे या वहाँ के लोगों से कैसे आप इंग्लिश में बातचीत करेंगे, कल की क्लास में आप लोग सीखने वाले हैं। तो कल का क्लास बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत कुछ सीखने वाला है, आपको सीखने को मिलेगा। तो कल की वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को अवश्य एक्सप्रेस करें, ताकि जब मैं कल वाली वीडियो को इस चैनल पे अपलोड करूं तो आप लोगों के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे और कल की वीडियो देखना न भूले। अगर आप मुझसे जुड़ करके इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा सभी सोशल मीडिया का लिंक है, सभी सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो करें। अगर आपको कुछ पूछना है तो व्हाट्सएप पे जुड़ें, व्हाट्सएप पे मुझसे जो भी क्वेश्चन करेंगे मैं प्रयास करूंगा कि आपका क्वेश्चन का मैं आंसर दूं। तो यह क्लास आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करें। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको और आपके माता-पिता को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।